हेलो एब्रीवन वेलकम तो माई चैनल व्यूटी प्रड़क्त विद रितु में गाइस आज मैं आपके लेकर रही हूं बहुत ही अच्छा और बहुत ही सस्ता फेस एंड बॉटी स्क्रब जिसे आप इजी पर्चेस कर सकते हैं और बहुत ही अच्छा है आपके स्किन के लिए स्क्रब तो चलिए देखते हैं आज मैं आपके लिए कौन सा वाला स्क्रब लेकर आई हूं यह है वादी का हरवल पेस एंड बॉडी स्क्रब विद वालनट एंड एप्रिकॉट जैसे कि आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छी पैकेचिंग दी हुई है आप इसे इजी ट् सकते हैं बहुत ही अच्छा है आपको पता ही है कि आप अगर अपनी बॉडी पर वैक्स करवाते हैं या रिजर से ही अपने हेर रिमूफ करते हैं तो आपको उसके बाद स्क्रब करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है क्योंकि जिससे आपकी हेर की ग्रोथ होती ह तो आपको उसके बाल ज फीज़ए पहने आएंगे और है रहाल सब्सक्रब बोड़ Says को उसके बाद जरूर यूज़ करना चाहिए जिसकी ऐसे आप उन्हाट दिरे दिरे में एक्दम से ना आए बहुत सारे बाल कहते हैं कि रेजर से बहुत सारी growth हो जाती है जो पहले बाल होते हैं उससे double आते हैं ऐसा कुछ नहीं होता लेकिन आपको scrub use करना बहुत सी ज़्यादा ज़रूरी होता है क्योंकि वह आपके skin को clear करता है और दूसरी बात आपके hair को भी आने से रोकता है जो growth ह होती है वो दीरे-दीरे स्टॉप होने लगती है तो चलिए आज में आपके स्क्रब का पूरा बता देती हूं यह है वादी का जिसके आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छा इसका रेट है 120 रुपीज लेकिन इसका एक्ट्वल प्राइट सो 130 दिया हो था हां 130 है जिसके आप देख सकते हैं 10 रुपे कम हो गयते हैं मैंने परपल डॉट कॉम से इसे पर्चिस किया था सेल में तो यह मुझे 120 का पढ़ गया था बहुत ही अच्छा स्क्रब है और देखा जाए तो बहुत स्मूध है इसका टक्चर ठीक है और जैसे कि आप देख सकते ह यह है फैब 2020 जैन 23 यानि कि आपको तीन साल इसे यूज करने के मिल जाते हैं ठीक है यह इसका पूरा फॉर्मिला के बारे में लिखा हुआ है कि जो आपकी ब्लैक हेट्स को रिमूव करेगा आपकी स्किन को स्मूध बनाने का काम करेगा और लाइट टिंग करेगा आपकी स कि इसमें गते हैं आपकी स्किन की नेघक है सब्सक्राइब देख सकते हैं इसमें Walnut क्रप लिखा हुआ है को कज़को नट ओई और प्योर एप्रिकोड स्क्रब है स्टियम अलोगे एलोगे मालोगे सेला है सॉरी कि और क्या करते हैं इनिशल औला यह सी बटर है डैम वाटर है बहुती चीज़ में दी हुई है इसमें अप्लाइ करने का भी मैथड दिया हुआ है कि आपको अप्लाइ करना है अपने फेस और बॉड़ी पर और मसाज करना है सर्कुलर मोशन में और 5-7 मिनिट तक आपको करना है और आप कोई भी या तो वाइप सोती है जो कहते हैं एक ट्राइब वाइफ सोती है और एक ट्राइब वाइफ सोती है वहां से जिसको आप अगर अच्छा लगे आप उससे से क्लियर कर सकते हैं लेकिन वाटर से तो जादा अच्छा है अब नहाते वक्त आप नहा रहें तब आप अपने बॉड़ी पर लाइब तो अच्छा है अपधे सकते हैं और ती एरस विफोर दे रखा है जैसा की आपर दे रखा है वैसे ही नीचे दे रखे है ठीक है और वादी की वी चीजह हरबल है और नुकसान नहीं करेंगे आपको बहुत ही अच्छा है ठीक है मैं इसको ओपन करके वी दिखा देती हूं यह मैंना यूस क जोड norm देख सर्थें और यह बहुत क्रीम टेक्चर जिसका बहुत ही सोफ्ट है आप की one को सॉव्टे लोगा काम करेंगा नख़प्हत ही अच्छा एस च्छा या था की दुल बहुत है रहλα श्लीकी में प्रू एंसे जड़ देरां क्योंकि यह आपके skin को smooth और soft पनाने काम करेगा So guys कैसे लगा आज का वीडियो अगर अच्छा लगा तो करना है like share and subscribe to my channel. Thank you guys